Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कार्नवालिस के जो प्रशासनिक सुधार हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो सुधारों का काल है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के काल में जो सुधारों का काल है उसमें और उसमें भी जो लॉर्ड कार्नवालिस द्वारा किए गए सुधार हैं उनके बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो कल वाले वीडियो में हमने आपको कार्नवालिस के जो किए गए सुधार हैं उनके बारे में बताया और उससे उसके द्वारा किए गए जो न्यायिक सुधार हैं उनके बारे में बताया। ठीक है, आज हम आपको प्रशासनिक सुधार के बारे में जानकारी प्राप्त प्रदान करेंगे। तो देखिएगा सत्रह सौ पचासी में जो वॉरेन हेस्टिंग्स है ये अपने देश लौट जाता है और इसके बाद लगभग डेढ़ वर्ष तक मैकफरसन ने गवर्नर जनरल के पद पर कार्य किया और फिर सत्रह सौ छियासी में लॉर्ड कार्नवालिस है इसको गवर्नर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया। जब कार्नवालिस भारत आता है तो उस समय कंपनी की शासन व्यवस्था में अनेक दोष भी थे और जो कार्नवालिस है इसने शासन व्यवस्था के दोषों को दूर करने के लिए कंपनी की आवश्यकता के अनुसार निर्णय लिए। तो इससे क्या होता है कि कार्नवालिस को उन कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा जिनसे वारेन हेस्टिंग्स को जूझना पड़ा था। ठीक है, और इसका कारण यह था कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री विलियम पिट था और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे डुंडास, ये दोनों ही मतलब कार्नवालिस के अच्छे मित्र थे। अतः है जो कार्नवालिस है वह अपने इच्छा अनुसार भी निर्णय लेने में मतलब आगे था। और कार्नवालिस के जो सुधार हैं उनको हम चार भागों में बांट सकते हैं, जैसे उसके प्रशासकीय सुधार है, व्यापारिक सुधार हैं, न्याय संबंधी सुधार हैं और भूमि का स्थायी बंदोबस्त है। ठीक है, तो मतलब जो हम लोग आपको ये सुधार बता रहे हैं इनमें से काफ़ी कुछ हम लोगों ने पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ भी लिया है, जैसे भूमि का स्थायी बंदोबस्त हमने पढ़ा, इसके न्याय संबंधी सुधार हमने पढ़े और टोटल मतलब जैसे पूरे सुधार भी हम पढ़ चुके हैं, लेकिन हम आपको पर्टिकुलर सुधारों के बारे में भी अच्छे से वीडियो दिखाएंगे। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं कार्नवालिस के प्रशासनिक सुधार। तो कार्नवालिस ने कंपनी के अधिकारियों के निजी व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया। इसके साथ ही उसने आदेश भी जारी कर दिया कि जो कर्मचारी उसके निर्देशों की अवहेलना करेगा उसे तत्काल पदच्युत कर दिया जाएगा। ठीक है, उसने अयोग्य अधिकारियों का स्थानांतरण कर दिया और भ्रष्ट अधिकारियों को पदच्युत कर दिया। उसने सिफारिश के आधार पर नियुक्ति की प्रथा को बंद कर दिया। अब योग्यता के आधार पर नियुक्तियां होने लगी। इससे कार्य कुशलता में वृद्धि हुई और भ्रष्टाचार भी बंद हो गया। कार्नवालिस को भारतीयों की योग्यता पर विश्वास नहीं था, अतः उसने उच्च पदों पर केवल अंग्रेजों को नियुक्त करना आरंभ किया। उसने ये नियम बना दिया कि 500 पौंड वार्षिक से अधिक वेतन पाने वाले पदों पर केवल यूरोपियन लोगों को ही नियुक्त किया जाएगा। इसके परिणाम स्वरूप भारतीयों के लिए उच्च पदों के द्वार हैं वो बंद हो गए थे। तो वैसे देखें तो जो कार्नवालिस की जो मतलब प्रशासनिक सुधार व्यवस्था थी, ये उसका सबसे बड़ा दोष था, भारतीयों के लिए सबसे बड़ा ये मतलब देखें तो कमज़ोर पक्ष था और इससे मतलब जो योग्य भारतीय थे उनको आगे आने का अवसर नहीं मिल पाया था, ठीक है। कार्नवालिस ने बंगाल में 35 जिलों को घटाकर 23 जिले कर दिए। प्रत्येक जिले में एक अंग्रेज कलेक्टर और उसके दो अंग्रेज सहायक नियुक्त किए जाते थे। जिले में शांति एवं व्यवस्था बनाए रखना, राजस्व जमा कराना, पुलिस व जेल की निगरानी रखना आदि का उत्तरदायित्व कलेक्टर कलेक्टर पर था। कार्नवालिस ने पुलिस विभाग में भी महत्वपूर्ण सुधार किए। जमींदारों से उनके सभी पुलिस संबंधी अधिकार छीन लिए गए। प्रत्येक जिले को कई छोटे छोटे इलाकों में बांट दिया गया और प्रति 20 मील के अंतर पर एक पुलिस थाना स्थापित किया गया। प्रत्येक थाने में एक दरोगा और कई सिपाही नियुक्त किए गए। दरोगाओं के ऊपर पुलिस अधीक्षक होता था और इसकी नियुक्ति जिले के अंग्रेज मजिस्ट्रेट द्वारा की जाती थी। अंग्रेज मजिस्ट्रेट को जिले में पुलिस के कार्य का निरीक्षण करने का उत्तरदायित्व सौंपा गया। कलकत्ता में पुलिस प्रशासन की देखरेख के लिए एक नए संचालक की नियुक्ति की गई थी, ठीक है। तो देखिएगा कार्नवालिस ने मतलब कई अपने दम पे प्रशासनिक सुधार यहाँ पर किए थे, लेकिन उसमें भी कई त्रुटियाँ रह गई थी और इससे क्या होता है कि मतलब उसकी जो उसने जो व्यवस्थाएँ सुधारी थी वो भी मतलब भारतीयों को संतुष्ट नहीं कर पाई थी, ठीक है। और वैसे देखें तो मतलब जो प्रशासनिक परिवर्तन किए गए थे उनका श्रेय मुख्य रूप से वारेन हेस्टिंग्स और लॉर्ड कार्नवालिस दोनों को दिया जाता है। तो जो वारेन हेस्टिंग्स है इसने प्रशासन के पुनर्गठन के लिए अनेक प्रयोग किए, लेकिन उसे कोई विशेष सफलता नहीं मिली। और मतलब जो स्वयं वारेन हेस्टिंग्स है वह भी इतनी अधिक अनियमितताएँ करता था कि इंग्लैंड में उसके विरुद्ध महाभियोग चलाया गया और उन अनियमितताओं और त्रुटियों का निराकरण आगे चलकर लॉर्ड कार्नवालिस ने किया। लॉर्ड कार्नवालिस ने फौजदारी न्याय प्रशासन से भारतीयों का जो नियंत्रण है वह समाप्त कर दिया तथा सदर निजामत अदालत को पुनः कलकत्ता स्थानांतरित कर दिया। जमींदारों को पुलिस कार्यों से मुक्त कर दिया और संपूर्ण न्याय व्यवस्था कुशल आधारशिला पर रख दी। किंतु कार्नवालिस ने जिस नींव पर इमारत का निर्माण किया था और जिसके फलस्वरूप उसे प्रशंसा प्राप्त हुई थी, वह नींव वॉरेन हेस्टिंग्स ने रखी थी, ठीक है। और वैसे तो लॉर्ड कार्नवालिस ने प्रशासन में जो सुधार किए उनको देखते हुए उसे एक सफल गवर्नर जनरल भी हम कह सकते हैं। वह उच्च आदर्श का व्यक्ति था और उसका नैतिक स्तर इतना ऊंचा था कि कंपनी का शासन उससे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सका। उसने कंपनी की सेवाओं में योग्यता के आधार पर नियुक्ति करने की आदर्श परंपरा आरंभ की। उसके न्याय संबंधी सुधार और भूमि का स्थायी बंदोबस्त उसकी कीर्ति के स्तंभ कहे जा सकते हैं।
उसे भारत में नियुक्त करने से पूर्व दो विशेषाधिकार भी प्रदान किए गए थे। उसे गवर्नर जनरल के अलावा कंपनी की सेनाओं का प्रधान सेनापति भी नियुक्त किया गया था। और मतलब इस प्रकार से हम देखें तो मतलब कह सकते हैं कि भाई जो कार्नवालिस है उसने भारत में काफ़ी सुधार किए थे। तो इस वीडियो में हमने कार्नवालिस के प्रशासनिक सुधारों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे हम आपको कार्नवालिस द्वारा किए गए व्यापारिक सुधारों के बारे में जानकारी देंगे। तो बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।